विशाल बतख, jadui ड्रैगन फल, बकरी और गाय। एक खूबसूरत से जंगल में बहुत सारे जानवर थे। सभी में अच्छी मित्रता थी। उस जंगल में एक सरोवर था जिसमें बहुत सारी बत्तखें थी, जिसमें एक टीटू बत्तख रहता था और डरा सा था। एक दिन की बात है, गाय और बकरी सामने से जा रहे थे। तभी बतख बोलता है, अरे गाय बहन, कहाँ जा रहे हो दोनों? अरे हम लोग बस खाने की तलाश में निकले हैं। अरे वाह, तो क्या मैं भी तुम लोगों के साथ चलूं? अरे तुम कहाँ हम लोगों के साथ जाओगे, वैसे भी तुम इतने दुबले पतले से हो, चलते चलते अगर तुम खो गए तो हम कहाँ तुमको संभालते फिरेंगे। तुम एक काम करो, यहीं अपने सरोवर पे कुछ चुन कर खा लो। तुम लोग हमेशा ही मेरा मजाक उड़ाते हो, ऐसा क्यों करते हो? ये सुनकर बकरी और गाय दोनों हंसने लगते हैं। फिर गाय बोलती है, अरे तुम तो बुरा मान गए, हम तो मजाक कर रहे थे। पर बतख बिना कुछ बोले सरोवर से चला जाता है। तब उसे दूसरे बतख बोलते हैं, तुम हमेशा इन दोनों की तारीफ करते हो और ये दोनों तुम्हारा मजाक बनाते हैं। अरे कोई बात नहीं, दोस्त ऐसे ही होते हैं, मुझे उनकी कोई भी बातों का बुरा नहीं लगता। और फिर कुछ घंटे बीत जाते हैं। तभी अचानक खरगोश एकदम घबराता हुआ आता है। अरे टीटू सुनो, मेरी बात तो सुनो। क्या हुआ, तुम इतने घबरा क्यों रहे हो, क्या हुआ? अरे तुम्हारे दोनों दोस्त गाय और बकरी को किसी किसी शिकारी ने अपने पिंजरे में बंद कर दिया। दोनों कितने घंटों से बंद है। क्या तुम ये क्या बोल रहे हो? मेरे दोनों दोस्तों को शिकारी ने पिंजरे में बंद कर दिया और और वो दोनों तो भूखे भी होंगे, मुझे जाना होगा। दूसरे बतख उसको समझाते हैं, अरे टीटू तुम कहाँ जा रहे हो? तुम इतने ताकतवर नहीं हो जो शिकारियों से उनको बचा सको। हर काम ताकत से नहीं होता, दिमाग से भी होता है। वो मेरे दोस्त हैं, मुझे उनको बचाना ही होगा। और फिर टीटू उनकी जान बचाने के लिए उनके पास जाता है, जहां वो दोनों पिंजरे में बंद थे। उनको देखकर टीटू बोलता है, अरे मेरे दोस्तों, ये क्या हुआ? तुम लोग चिंता मत करो, मैं मैं तुम लोगों को ज़रूर बचाऊंगा, मैं कुछ करता हूँ। अरे टीटू तुम यहाँ से जाओ, अब हम दोनों को कोई नहीं बचा सकता। वैसे भी हम दोनों ने तुम्हारी तो कभी इज्जत ही नहीं की, हमेशा दूसरों के सामने तुम्हारी बेइज्जती ही की। अरे कोई बात नहीं, दोस्त ऐसे ही होते हैं। मैं अभी कुछ करता हूँ, तुम दोनों चिंता मत करो। तुम दोनों तुम दोनों के लिए मैं पहले कुछ खाने के लिए लेकर आता हूँ। टीटू इधर उधर सोचता हुआ आगे जाने लगता है कि मैं कैसे अपने दोस्तों की जान बचाऊं।
कि तभी उसको एक बड़ा सा फ्रूट दिखता है। उसको देखकर टीटू बोलता है, अरे वाह, इतना बड़ा ड्रैगन फ्रूट, मैं अपने दोस्तों के लिए इसे ले जाता हूँ, पर पहले इसका थोड़ा टेस्ट तो चख के देखूँ। और जैसे ही टीटू वो फ्रूट खाता है, वो एक विशाल बतख में बदल जाता है। उसको कुछ समझ नहीं आता कि ये मेरे साथ में हुआ क्या। तभी उस ड्रैगन फ्रूट से आवाज आती है, मैं एक जादुई ड्रैगन फ्रूट हूँ। मुझे पता है कि तुम अपने दोस्तों की मदद करने निकले हो, इसलिए मैंने तुमको इतना विशाल कर दिया है और साथ ही तुमको ऐसी जादुई शक्तियाँ दी हैं जिससे तुम अपने दोस्तों की जान बचा सको। फिर टीटू अपना विशाल रूप लेकर अपने दोस्तों को बचाने जाता है और जैसे ही वो gaay aur bakri के पास जाता है, उस विशाल बतख को देखकर gaay aur bakri दोनों टीटू से पूछते हैं, अरे टीटू, ये सब कैसे हुआ? तुम इतने विशाल कब से बन गए? मैं तुम लोगों को सब बताऊंगा, पहले तुम दोनों को बचा तो लूं। और फिर टीटू दोनों को उस पिंजरे से बाहर निकाल ही रहा था कि तभी शिकारी आ जाता है। अरे वाह, इतनी विशाल बतख तो मैंने कभी नहीं देखी। अब मैं तुमको भी अपने साथ ले जाऊंगा। पहले तुम मुझसे लड़ तो लो, फिर मुझे ले जाना। फिर उन दोनों में बहुत भयंकर लड़ाई होती है और फिर इस विशाल और जादुई बतख और फिर ये विशाल और जादुई बतख शिकारी को हरा देता है और शिकारी को वहां से भागना पड़ता है। और टीटू, gaay aur bakri तीनों वापस अपने सरोवर में आ जाते हैं। फिर टीटू सारी बात बताता है और उसकी बात सुनकर gaay aur bakri बोलते हैं, हमारे प्यारे दोस्त टीटू, हमने तुम्हारा हमेशा मजाक बनाया और तुमने हमारी जान बचाई। आज तुम नहीं होते तो तो हम तुम्हारे सामने नहीं होते, हम नहीं बच पाते। तो दोस्तों, इस कहानी से हमको ये सीख मिलती है कि हमको कभी भी किसी के शारीरिक रूप का मजाक नहीं बनाना चाहिए। भैंस बना शैतान। एक बार की बात है, एक घना जंगल था। जंगल का राजा एक सफेद शेर था जिसके पास कई सारी जादुई शक्तियां थी, जिनसे वह जंगल और जंगल के जानवरों की रक्षा करता था। वो जंगल पर आने वाली हर मुसीबत को अपनी जादुई शक्तियों से दूर कर देता था। एक बार की बात है, जंगल में एक शैतानी मॉन्स्टर आता है जो अपनी शैतानी शक्तियों से जानवरों पर जुल्म कर रहा था। ये देखकर सफेद शेर उस शैतानी मॉन्स्टर से लड़ता है।
और उसे अपनी जादुई शक्तियों की मदद से एक गुफा में बंद कर देता है और जानवरों से कहता है, देखो, मैंने उस शैतानी मॉन्स्टर को अपनी जादुई शक्तियों से इस गुफा में बंद कर दिया है। अब तुम में से कोई भी इस गुफा में नहीं जाएगा। लोमड़ी, ये तुम्हारी ज़िम्मेदारी है कि तुम किसी को भी इस गुफा में नहीं जाने दोगी। अगर कोई इस गुफा में गया तो वो शैतानी मॉन्स्टर आज़ाद हो जाएगा, समझी?
जी महाराज।
शैतानी मॉन्स्टर को गुफा में बंद हुआ देख सारे जानवर चैन की सांस लेते हैं। दिन यूँ ही बीत रहे थे। एक दिन पास के गाँव में भैंसों का एक झुंड जंगल में घास चरने आता है। उस झुंड में धीरू नाम का एक भैंसा था जो बहुत ही घमंडी था। धीरू बार बार अपने झुंड से अलग होने की कोशिश कर रहा था। ये देखकर भैंसों का सरदार बोला, अरे धीरू, तू बार बार ये झुंड से अलग मत हो। देख, ये जंगल है, खतरा हो सकता है।
देखो, मैं किसी से नहीं डरता और वैसे भी मैं अपनी मर्ज़ी का मालिक हूँ, मुझे कोई नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं, समझे?
धीरू का घमंड देख बाकी की भैंस चुप हो जाती है। धीरू अपने झुंड से अलग हो जाता है और वो उस गुफा की ओर जाता है जहाँ सफेद शेर ने शैतानी मॉन्स्टर को कैद कर रखा था। धीरू को गुफा की ओर आते देख लोमड़ी उसे रोकती है और कहती है,
अरे ओ भैंस, रुक जा, तू देख इस गुफा की ओर नहीं जा सकता, ये महाराज का आदेश है, तू यहाँ से चला जा, नहीं तो तेरी खैर नहीं।
धीरू बिना कुछ कहे वहाँ से जाने का नाटक करता है और वहीं पेड़ के पास छुपकर अपने मन में सोचता है,
इस गुफा में आखिर ऐसा क्या है जो शेर किसी को गुफा में जाने नहीं दे रहा? मुझे जानना ही है, पर कैसे? ये कमबख्त लोमड़ी जाने नहीं दे रही।
यूँ वो पेड़ के पीछे खड़ा होकर लोमड़ी पर नजर रखता है। इधर लोमड़ी,
आह, बहुत प्यास लग रही है, है प्यास से तो गला ही सूखा जा रहा है। वैसे अभी दूर दूर तक कोई नहीं है, है चलो झट से जाकर पानी पीकर आती हूँ।
लोमड़ी पानी पीने चली जाती है। ये देखकर धीरू तुरंत गुफा में चला जाता है। जैसे ही धीरू गुफा में जाता है, गुफा में भयानक आवाजें आने लगती हैं। अरे अरे, ये इतनी भयानक आवाज कैसी? धीरू बोल ही रहा था कि वो शैतानी मॉन्स्टर धीरू के शरीर में चला जाता है और धीरू एक शैतानी भैंस में बदल जाता है। वो गुफा से बाहर आकर जंगल में आतंक मचाने लगता है। उसके सामने जो भी जानवर आता, धीरू उसे अपने सींग से उठाकर दूर फेंक रहा था और उन्हें घायल कर रहा था। जंगल में दहशत का माहौल छा गया।
वहीं दूसरी ओर लोमड़ी पानी पीकर गुफा के पास आई तो देखा कि गुफा का दरवाजा खुला था। ये देखकर लोमड़ी घबरा गई और तुरंत शेर के पास भागी भागी गई। महाराज, महाराज! अरे लोमड़ी, क्या हुआ? क्यों इतनी घबराई हुई हो? महाराज, महाराज, वो गुफा का दरवाजा खुला हुआ है, वो शैतानी मॉन्स्टर आजाद हो गया। ये सुनकर शेर एकदम से चौंक जाता है। ये कैसे हो गया? अब उस मॉन्स्टर को मारना इतना आसान नहीं, अब वो और भी ज्यादा शक्तिशाली हो गया होगा। ये कहकर शेर मॉन्स्टर को ढूंढने निकलता है। कुछ दूर जाते ही शैतानी भैंस का सामना शेर से होता है।
अरे ओ शेर, तूने क्या सोचा था कि मैं कभी आज़ाद नहीं हो पाऊंगा? <laughs> ये देख, मैं आज़ाद हो गया और अब मैं तुझे और तेरे जंगल को बर्बाद कर दूंगा।
यूं शैतानी भैंस और शेर के बीच लड़ाई होती है। शैतानी भैंस अपनी जादुई शक्तियों का इस्तेमाल कर एक बहुत ही भयानक मानव भैंस का रूप लेता है, जिसे देखकर शेर घबरा जाता है। शेर की शक्तियां शैतानी भैंस के सामने कमजोर पड़ रही थी। ये देखकर शेर अपने मन में सोचता है, अब इस शैतानी भैंस को ताकत से नहीं बल्कि बुद्धि से हराना होगा, जिसके लिए मुझे अभी इसी वक्त अपनी जान बचाकर यहाँ से भागना होगा। तभी मैं इस शैतानी भैंस को मारने का कोई उपाय सोच सकता हूँ। यूं सोचकर शेर वहां से भाग जाता है और ये देखकर शैतानी भैंस खुश हो जाता है।
हा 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 हा, अरे देखो ये शेर कैसे भाग रहा है, अब इस जंगल को मुझसे कोई नहीं बचा पाएगा। हा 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 हा।
यहाँ शैतानी भैंस खुश हो रहा था, तो वहीं दूसरी ओर शेर हाथी और गोरिल्ला को लेकर शैतानी भैंस को कैद करने का उपाय बना रहा था। उपाय के अनुसार शेर फिर से शैतानी भैंस के सामने जाता है।
अरे वाह बुज़दिल शेर, तू फिर से आ गया। लगता है तुझे अपनी जान की परवाह नहीं। अब देख मैं तेरा क्या हाल करता हूँ।
अरे तू मेरा क्या बिगाड़ेगा, पहले मुझे पकड़ के तो बता। ये सुनकर शैतानी भैंस को गुस्सा आ जाता है और वो गुस्से में शेर के पीछे भागते हुए, शैतानी भैंस गुस्से में था इसलिए वो शेर को मारने की धुन में बिना सोचे समझे गुफा में चला जाता है और शेर गुफा की दूसरी ओर से बाहर आ जाता है। और तभी गुफा के दोनों तरफ खड़े हाथी और गोरिल्ला गुफा के दोनों रास्तों को बड़े-बड़े पत्थरों से बंद कर देते हैं।
शैतानी भैंस फिर से गुफा में बंद हो जाता है। ये देखकर शेर और बाकी के जानवर चैन की सांस लेते हैं। जंगल में फिर से शांति छा जाती है। इस कहानी से हमने ये सीखा, घमंड कभी भी किसी को भी मुसीबत में डाल सकता है। जादुई उड़ने वाली भैंस, वानर और धूर्त लोमड़ी। एक घना जंगल था। जंगल में एक भैंसों का झुंड था, जिसका मुखिया भोला नाम का एक भैंस था, जो बहुत ही समझदार और नेक दिल का था। वो न केवल अपने झुंड की मदद करता था, बल्कि बाकी जानवरों की भी मदद करता था। जंगल के सारे जानवर उसे बहुत पसंद करते थे। यहाँ तक कि उस जंगल का राजा वानर भी उसे बहुत पसंद करता था। पर यह बात लोमड़ी को बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। वो नहीं चाहती थी कि कोई भी भोला को इतना पसंद करे। वो हमेशा भोला को नीचा दिखाने की कोशिश करती रहती। एक दिन लोमड़ी भोजन की तलाश में जंगल में घूम रही थी कि तभी उसकी नजर एक छोटे से हिरन के बच्चे पर पड़ती है। हिरन के बच्चे को देखकर लोमड़ी के मुंह में पानी आता है और वो सोचती है,
अरे वाह, इसका मांस तो बहुत ही नरम और मुलायम होगा, बड़ा मजा आएगा इसे खाने में।
यूं वो उस पर हमला करने ही वाली थी कि बच्चा उसे देख लेता है और डर के मारे वहां से भागने लगता है।
माँ, मुझे बचाओ, ये ये लोमड़ी मुझे खा जाएगी, माँ।
बच्चे की आवाज सुनकर भोला वहां आता है और वो लोमड़ी को रोकते हुए कहता है,
अरे ओ लोमड़ी, शर्म नहीं आती तुझे एक बच्चे का शिकार करते हुए? मैं चाहे किसी का भी शिकार करूं, तू कौन होता है मुझे रोकने वाला? तू अपने काम से काम रख।
देख, अपनी गंदी हरकतों से बाज आ जा, नहीं तो।
अरे चल हट, बहुत देखे तुझ जैसे।
यूं उन दोनों के बीच लड़ाई होती है और भोला अपने सींगों से लोमड़ी को खूब पीटता है और लोमड़ी भोले की ताकत के सामने रुक नहीं पाती और वहां से भाग जाती है। हिरण वहां आती है और अपने बच्चे को सही सलामत देखकर भोला का धन्यवाद करती है। भोला भाई, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, अगर तुम नहीं होते तो पता नहीं मेरे बच्चे का क्या होता।
अरे इसमें धन्यवाद की क्या बात है, आगे से अपने बच्चे का ख्याल रखना, यूं अकेले मत छोड़ना। चलो अब मैं चलता हूँ।
यूं वहां से चले जाता है। वहां लोमड़ी गुस्से से आग बबूला हो रही थी।
अरे इस भोले की वजह से हाथ आया शिकार छूट गया, मुझे जल्द से जल्द इसका कुछ करना होगा, नहीं तो इस जंगल में मेरी कोई अहमियत ही नहीं रहेगी।
यूं वो सोच ही रही थी कि उसे एक उपाय सोचता है और वो जंगल के राजा वानर के पास जाती है।
वानर महाराज की जय हो।
अरे लोमड़ी, कैसी हो? कहो कैसे आना हुआ, सब ठीक तो है ना?
हाँ महाराज, सब ठीक है। वैसे भी जब तक भोला जंगल में है, हम जानवरों को किस बात की परेशानी हो सकती है।
ये बात वानर को कुछ अच्छी नहीं लगती।
क्या मतलब है तुम्हारा?
गुस्ताखी माफ हो हुजूर, पर क्या है ना, भोला जानवरों के सामने कुछ ज्यादा ही अच्छा बनने का नाटक करता है, जिसे देखकर जानवर अगली बार आपको हटाकर भोला को राजा बनाने की सोच रहे हैं।
ये सुनकर वानर आग बबूला हो जाता है। अरे लोमड़ी, बंद कर अपनी बकवास। तू जानती भी है कि तू क्या कह रही है? ऐसा कभी नहीं होगा, चाहे इसके लिए मुझे भोला की जान ही क्यों ना लेनी पड़े।
महाराज, इसके लिए मेरे पास एक उपाय है जिससे लाठी भी नहीं टूटेगी और सांप भी मर जाएगा।
क्या है बताओ? लोमड़ी वानर से कुछ बोलती है, जिसे सुनकर वानर भोला के पास जाता है।
महाराज प्रणाम।
अरे भोला, तुम इन जानवरों के लिए बहुत कुछ कर रहे हो, मैं तुमसे बहुत खुश हूँ। मैं चाहता हूँ कि आज शाम का भोजन तुम मेरे साथ करो। भोला मान जाता है और शाम को वानर से मिलने उसके पास जाता है। भोला आ गए तुम, तुम्हारा इंतजार कर रहा था। चलो यहीं पास में मेरी एक खास गुफा है, वहां जाकर आराम से भोजन करते हैं। वो दोनों गुफा के पास जाते हैं। तुम गुफा में चलो, मैं थोड़ा पानी पी कर आता हूँ। भोला जैसे ही गुफा में जाता है, वानर बाहर से गुफा के दरवाजे को एक बड़े से पत्थर से बंद कर देता है। भोला गुफा के अंदर बंद हो जाता है। ये देखकर लोमड़ी और वानर खुश हो जाते हैं और वहां से चले जाते हैं। इधर भोला गुफा में चिल्लाने लगता है, अरे महाराज, इस पत्थर को हटाइए, मेरी मदद कीजिए। यूं भोला गुफा से बाहर निकलने के लिए इधर उधर भागने लगता है और वो कभी इस दीवार तो कभी उस दीवार से टकराता है। यूं टकराते टकराते वो गुफा में एक पत्थर से टकरा जाता है। जैसे ही वो पत्थर से टकराता है, उस पत्थर से आवाज आने लगती है। वो पत्थर हिलने लगता है। ये देख भोला डर जाता है और एक कोने में जाकर खड़ा हो जाता है। उस पत्थर में से एक मूर्ति बाहर आती है और वो भोला से कहती है, भोला डरो मत, मैं एक जादुई मूर्ति हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम एक अच्छे इंसान हो और उस लोमड़ी ने तुम्हारे खिलाफ वानर के कान भरे और तुम्हें मारने की साजिश की। अब मैं कैसे बाहर निकलूं? तुम चिंता ना करो, मैं तुम्हें शक्तियां देती हूँ जिनसे तुम बहुत ही ताकतवर और उड़ने वाले भैंस बन जाओगे। यूं वह मूर्ति भोला को अपनी शक्तियों से बहुत ताकतवर और उड़ने वाला भैंस बना देती है। भोला उन शक्तियों से एक शक्तिशाली उड़ने वाला भैंस बन जाता है और वो गुफा से उड़ते हुए बाहर आता है। जैसे ही वो बाहर आता है, वो अपने पहले रूप में आ जाता है।
और राजा वानर के पास जाता है। वानर और लोमड़ी भोला को देखकर चौंक जाते हैं। अरे तुम जिंदा हो और गुफा से बाहर कैसे आए? महाराज, आपने ऐसा क्यों किया? तुम मेरे खिलाफ जानवरों को भड़का रहे हो और खुद राजा बनना चाहते हो। महाराज, आपको जरूर कोई गलतफहमी हुई है। मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, आपके खिलाफ साजिश करने की सोच भी नहीं सकता। ये सुनकर लोमड़ी कहती है,
देखो महाराज, कैसे अच्छा बनने का नाटक कर रहा है, इसे मार दीजिए।
बस बहुत हो गया, अब मेरे सामने तुम्हारा कोई नाटक नहीं चलेगा। भोला के लाख कहने पर भी वानर सुनने की हालत में नहीं था। वो उस पर हमला करता है। भोला अपनी जादुई शक्तियों का उपयोग कर उड़ने वाले भैंस में बदल जाता है। भोला का ये रूप देखकर वानर और लोमड़ी घबरा जाते हैं। भोला लोमड़ी पर हमला करता है और लोमड़ी डर के मारे वानर को सारी सच्चाई बता देती है। वानर गुस्से से लोमड़ी को मारता है और उसे जंगल से बाहर कर देता है। भोला अपने असली रूप में आ जाता है। वानर अपने किए पर बहुत शर्मिंदा था। वो भोला से माफी मांगता है। भोला, मुझे माफ कर दो, मैं लोमड़ी की बातों में आ गया और तुम्हें जान से मारने की कोशिश की। मुझे माफ कर दो भोला।
यूं वानर और भोला अच्छे दोस्त बन जाते हैं और जब भी जंगल में कोई मुसीबत होती तो भोला अपनी शक्तियों का उपयोग कर जानवरों की मदद करता। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए।
मैजिकल मिनिएचर काउ हानिकारक डियर। जंगल में एक छोटी गाय रहती थी। गाय का कद छोटा होने के कारण सभी जानवर उसका मजाक उड़ा रहे थे। गाय खुद को सबकी नजरों से बचाकर जंगल छोड़कर जा रही थी, पर तभी उसे एक हिरन देख लेती है। हिरन गाय का मंसूबा जान जाती है और कहती है,
अरे गाय, क्या हुआ? यूं मुंह छुपाकर कहाँ चली? लगता है अब तो किसी को मुंह दिखाने लायक भी नहीं रही। तुमसे मतलब हिरन, तुम अपना काम करो और मुझे मेरा काम करने दो।
ऐसा कहकर गाय वहां से चली जाती है। तो हिरन को उस पर बड़ा गुस्सा आता है। इधर गाय थोड़ी दूर चलने के बाद सोचती है,
अब ये हिरन जंगल में मेरे बारे में उल्टा सीधा बताकर मुझे बदनाम कर देगी। वैसे भी कोई मुझे पसंद नहीं करता। अब मैं ऐसे बदनाम होकर कहीं नहीं जाऊंगी।
गाय ऐसा सोच ही रही थी कि तभी उसे किसी के मंत्र उच्चारने की आवाज सुनाई देती है। तब वो देखती है कि एक उल्लू तपस्या कर रहा था।
गाय उस उल्लू के पास जाती है और उसे प्रणाम करते हुए कहती है,
उल्लू महाराज, मेरी मदद कीजिए। एक तो मुझे इस दुनिया से मुक्ति दीजिए या फिर इस छोटे से कद से।
गाय जो जैसा जन्मा है वो वैसा ही मरेगा। ये तो प्रकृति का नियम है और हम इसमें छेड़छाड़ नहीं कर सकते, पर तुम अपने कर्म से सबके मन में जरूर रह सकती हो। तब उल्लू गाय को जादुई शक्तियां देता है और कहता है, जा गाय, आज से कोई भी तुम्हें परेशान नहीं करेगा, बल्कि तुम सबकी रक्षा कर पाओगी। गाय जादुई शक्तियां पाकर खुश हो जाती है। वो वापस अपने इलाके में आती है। तब वो देखती है कि लकड़बग्गा एक खरगोश का शिकार कर रहा है। तब गाय लकड़बग्गे से खरगोश को बचाती है। वो अपनी जादू से लकड़बग्गे को खूब मारती है। गाय लकड़बग्गे को मार मार कर भगा देती है, जिसे देखकर खरगोश भी चकित हो जाता है। अरे, ये गाय इतनी ताकतवर कैसे हो गई? जो खुद की रक्षा नहीं कर पा रही थी, आज वो लकड़बग्गे से लड़ रही है। इसमें तो कुछ अलग ही शक्तियां दिख रही है। खरगोश गाय का धन्यवाद करता है। खरगोश गाय से दोस्ती का हाथ बढ़ाता है और कहता है, गाय, आज से तुम मेरे ही साथ रहना। सारे जानवर कुछ भी कहे, मैं उन्हें मुंह तोड़ जवाब दूंगा। गाय को पहली बार एक दोस्त मिलता है। वो बहुत खुश हो जाती है और खरगोश के साथ रहने लगती है। दूसरे दिन भेड़िया सुअर का शिकार कर रहा था। वो सुअर मदद के लिए चिल्ला रहा था। गाय तो खरगोश के साथ थी, पर फिर भी वो सुअर की आवाज सुन लेती है और तुरंत सुअर की मदद करने चली जाती है। गाय का छोटा कद देखकर भेड़िया उस पर हंसता है। तब गाय कहती है,
हंस मत भेड़िए, मेरी कद पर मत जा, मेरी ताकत देख।
तब गाय जादुई शक्ति से भेड़िए को मारने लगती है। गाय भेड़िए को भगा देती है। सुअर भी ये सब देखकर चकित होता है। सुअर को गाय से जादुई शक्तियों के बारे में पता चल जाता है। तब सुअर भी गाय से दोस्ती कर लेता है। इस तरह से गाय सबकी रक्षा करने लगती है। धीरे धीरे गाय के कई सारे दोस्त बन जाते हैं। जब ये बात हिरन को पता चलती है तो उसे जलन महसूस होती है।
अरे, ये छोटी सी गाय आज सबकी दोस्त बन गई। नहीं, अब मुझे ऐसा कुछ करना होगा जिससे गाय खुद होकर सबकी दोस्ती तोड़ दे।
हिरन जानवरों को भड़काने का प्लान करती है। वो सबसे पहले खरगोश के पास जाती है और कहती है,
अरे खरगोश, गाय अब तुम्हारी रक्षा नहीं करेगी। वो तो सबकी दोस्त बनकर घूम रही है मस्त, वो तो तुम्हें भूल चुकी है।
खरगोश इस बात से भड़क जाता है। अब हिरन हर जानवर के पास जाकर यही बात बताती है। अब हर जानवर अपने फायदे का सोचकर गाय के पास आते हैं। तब खरगोश सबसे पहले कहता है, गाय, जब कोई तुमसे दोस्ती नहीं करता था तब मैंने तुमसे दोस्ती की और अब तू सबको दोस्त बनाकर मुझे ही भूल गई। अरे खरगोश, ये गाय तुम्हारे अकेले की दोस्त नहीं है, समझे? ये हमारी भी दोस्त है। सुन गाय, आज से तू मेरे साथ रहना। इस तरह सारे जानवर आपस में झगड़ा करने लगते हैं। धीरे धीरे वो सारे जानवर गाय को घेर लेते हैं। ये सब देखकर तो वो घबरा जाती है, पर गाय को यूं मुसीबत में देख हिरन बहुत खुश हो जाती है।
अरे वाह, मेरी लगाई हुई आग बराबर लग गई। अब गाय कैसे जानवरों से खुद को बचाएगी? इसमें तो वो अपनी जादुई शक्ति भी नहीं आजमा पाएगी।
हिरन खुश थी तो गाय डर के मारे सोचती है,
अब मैं क्या करूं? पहले मेरी छोटी कद के कारण मुसीबत थी, तो अब इस जादुई शक्ति के कारण। नहीं, मुझे अब ये जादुई शक्तियां नहीं चाहिए। मैं जैसी हूँ वैसी ही ठीक हूँ।
गाय जैसे तैसे जानवरों के बीच से भाग जाती है। वो आगे आगे तो जानवर उसके पीछे पीछे। वो सबको चकमा देकर उल्लू के पास वापस आती है और उसे सारी बात बताती है। तब उल्लू अपनी जादुई शक्तियां गाय से वापस ले लेता है। अब गाय साधारण बन जाती है और पहले की तरह ही जीने लगती है। नीति: हम जैसे है वैसे खुद को स्वीकार करना चाहिए और ना ही किसी का मजाक भी उड़ाना चाहिए।
और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.
जादुई ताज की शक्तियां, कालो शेर का जंगल पर अत्याचार और सफेद बाघ की अच्छाई। जंगल का राजा एक काला शेर था। काला शेर बड़ा ही निर्दयी था। वो जानवरों पर बड़ा ही अत्याचार करता था। उसके सामने बेचारे जानवर आवाज तो क्या सर भी नहीं उठा सकते थे। कालू जब कभी गुफा से बाहर निकलता तो सारे जानवर उसे देखकर चुप हो जाते और सर झुकाकर खड़े हो जाते थे। एक दिन ऐसे ही कालू गुफा से बाहर निकला, तब एक बंदर मस्ती करता उसे नजर आता है। कालू को यह बर्दाश्त नहीं होता। क्यों रे बंदर, मेरे सामने आवाज करने की हिम्मत कैसे की तूने? तुझे अपने जान की चिंता है या नहीं? तभी वहां एक सफेद बाघ आता है और वो नजरें झुकाकर कहता है, महाराज छोड़ दीजिए बंदर को। बंदर जंगल में नया है, उसे जंगल के कायदे कानून नहीं पता। कृपा कीजिए महाराज। अगर ऐसे ही सब पर कृपा करता रहा तो सब मेरे सर पर बैठ जाएंगे। नहीं नहीं, बंदर को इसकी सजा जरूर मिलेगी।
तब कालू गुस्से से बंदर को जान से मार देता है। सफेद बाघ आंखों से देखता रहा पर वो कुछ नहीं कर सका। बेचारा बंदर बेमौत मारा जाता है। बाकी के जानवर तो ये देख सहम जाते हैं। तब कालू सबसे जोर से कहता है, नया हो या पुराना, मेरे जंगल में बस मेरी ही चलेगी। तुम सब मेरे गुलाम हो। आज के बाद अगर किसी ने भी ऐसी गुस्ताखी की तो मैं उसे जान से मार दूंगा। ये कहकर कालू वहां से चला जाता है। पर बंदर की मौत से सफेद बाघ अंदर से टूट जाता है। उसे बड़ा बुरा लगने लगता है। वो सोचते सोचते आगे बढ़ रहा था। मैं जानवरों के लिए कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, इस बात का मुझे बड़ा ही अफसोस है। हर दिन कालू किसी ना किसी की बेवजह जान लेते रहता है और मैं कुछ नहीं कर पाता। ऐसे जीने से तो मौत ही अच्छी है। यो वो सोचते सोचते जंगल से काफी दूर चला जाता है। तभी उसके सामने एक उल्लू आता है और उसे रोकते हुए कहता है, कहाँ जा रहे हो सफेद बाघ? जरा होश में आओ। यूं अपने आप को कोसना बंद कर दो। तुम्हारे हाथों ही उस पापी कालू शेर का अंत होने वाला है। पहले ही मैं परेशान हूँ, उस पर तुम ऐसा कहकर मेरा मजाक तो मत उड़ाओ। तुम्हारे भविष्य में यही लिखा है सफेद बाघ। एक काम करो, तुम जंगल की उत्तर दिशा में चले जाओ, जहाँ एक गुफा में तुम्हें एक जादुई ताज मिलेगा। उस जादुई ताज से तुम्हें जादुई शक्तियां मिलेगी, जिससे तुम उस कालू को मार सकते हो। सफेद बाघ उत्तर की दिशा चल पड़ता है। कुछ देर चलने पर उसे एक गुफा दिखाई देती है, जहां से रोशनी बाहर आ रही थी। सफेद बाघ समझ जाता है कि जरूर इस गुफा के अंदर जादुई ताज होगा। बाघ गुफा के अंदर जाता है, लेकिन उसे वहां एक पत्थर का शैतान दिखाई देता है, जिसके सर पे वो जादुई ताज रहता है। सफेद बाघ को देख वो पत्थर का शैतान कहता है,
रुक जाओ, तुम यहाँ कैसे आए? तुम्हें यहाँ किसने भेजा? चले जाओ यहाँ से, वरना मैं तुम्हें मार डालूंगा।
मैं तो यहाँ मेरे जानवरों की सलामती के लिए आया हूँ। मैं जादुई ताज की शक्तियों से पापी कालू शेर को मारकर मेरे जानवरों की उसके अत्याचार से मुक्ति करना चाहता हूँ।
फिर तो तुम्हें अग्नि परीक्षा देनी होगी। तुम्हें आग से चलकर दिखाना होगा। अगर तुम सच्चे निकले तो बच जाओगे, लेकिन अगर झूठ निकले तो खाक हो जाओगे।
सफेद बाघ अग्नि परीक्षा के लिए तैयार हो जाता है। जादुई ताज से सफेद बाघ के सामने जलते हुए कोयले प्रकट हो जाते हैं। तब सफेद बाघ अपने जान की परवाह ना करते जलते हुए कोयले से चलने लगता है। सफेद बाघ की अच्छाई की वजह से कोयले फूल में बदल जाते हैं।
बाघ, तुम परीक्षा में पास हो गए। आज से ये जादुई ताज तुम्हारा। जाओ, जाकर उस पापी का अंत कर दो।
सफेद बाघ खुशी से उस जादुई ताज को पहन लेता है। जादुई ताज पहनते ही सफेद बाघ को जादुई शक्तियां मिल जाती है। वो एक विशाल सफेद बाघ में बदल जाता है। वो जंगल वापस आता है और सीधे कालू शेर के पास जाता है। उसे वो ललकारने लगता है, कालू शेर, तुम्हारा अत्याचार बहुत हो गया, अब तो तेरे अंत का समय आ गया। मैं तुम्हारे पापों का घड़ा फोड़ने आया हूं। <laughs> जो मेरे सामने नजर उठाकर बात नहीं कर सकता था, आज वो मेरा अंत करेगा। <laughs> तब सफेद बाघ कालू शेर पर हमला करता है। सफेद बाघ की ताकत के सामने कालू शेर कमजोर पड़ जाता है। वो उसका सामना करने में असमर्थ था। तब वो सफेद बाघ के सामने जान की भीख मांगने लगता है। सफेद बाघ कहता है, आज तक तुमने कभी किसी पर दया नहीं दिखाई, इसलिए तुम भी मेरे दया के काबिल नहीं हो। ऐसा कहकर सफेद बाघ कालू शेर को जान से मार देता है। कालू शेर के मरते ही सारे जानवर खुशी से नाचने लगते हैं और सफेद बाघ को जंगल का राजा बना देते हैं। सफेद बाघ भी उस जादुई ताज से अपने जानवरों की रक्षा करते हुए खुशी से जंगल में रहने लगता है। नीति: अच्छाई की हमेशा बुराई पर जीत होती है।